Hello students and welcome back to your own channel once again. In today's video, we are going to discuss about the most important topics of biology class 12th for your board examination. अगर आप board examination के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं या फिर आप improvement exam या compartment exam देने वाले हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, because आप लोगों को इस वीडियो के ज़रिए डिटेल में मैंने समझाया है कि आपको किस टॉपिक में क्या चीज़ों का ध्यान रखना होगा, कौन से टॉपिक को ज़्यादा अच्छे से पढ़ना है, किस पर्टिकुलर, अ, टॉपिक के अंदर आपको डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन के ऊपर ध्यान देना है, किसमें आपको यहाँ पर, अ, आपके फिगर के ऊपर ध्यान देना है, किसी ग्राफ के ऊपर ध्यान देना है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपको इस वीडियो के अंदर देखने को मिल जाएंगी। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, क्योंकि किसी भी examination के लिए जब आप प्रिपेयर कर रहे होते हैं तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपको उस एग्ज़ाम का मार्किंग स्कीम पता हो। उसके लिए मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूँ कि आपका पेपर कैसा आएगा, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पेपर पैटर्न की लिंक दी हुई है, आप उसको जाकर ज़रूर देख लीजिए। उसके अलावा यहाँ पर मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर, आपको किस चैप्टर को कब करना है इसके बारे में भी डिटेल वीडियो बना चुकी हूँ, जिसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आज की वीडियो का टॉपिक है most important topics. ओके, तो हमने चैप्टर्स कवर कर लिए हैं, हमने पेपर पैटर्न डिस्कस कर लिया। अब हम आ जाएंगे कि कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आपको इन टॉपिक्स को कुछ इसी तरीके से पढ़ना है ताकि आपके मार्क्स जो है वो बहुत अच्छे आए आपके board examination के अंदर। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले चैप्टर से। Now as you all know कि cbse के नए सिलेबस के अकॉर्डिंग जो आपका फर्स्ट चैप्टर है रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म, वो यहाँ से जो है रिमूव कर दिया गया है, कंप्लीटली रिमूव कर दिया गया है। तो हम आ जाते हैं हमारे पहले चैप्टर पर जो कि है sexual reproduction in flowering plants. Sexual reproduction in flowering plants में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है? फ्लावर का स्ट्रक्चर, यानी कि प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट्स जो भी इसमें आएंगे वो सभी आपको बहुत अच्छे से पढ़ने हैं। और एक बात मैं आप लोगों को बता दूं, आप लोगों ने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, because यहाँ पर most important topics बताने के बाद आप लोगों के लिए चैप्टर वाइज नोट्स मैं लेकर के आने वाली हूँ, जो कि आपको आपके board exam में टू द पॉइंट नोट्स हैं, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे आपके रिविजन में। और most important questions marking scheme के अकॉर्डिंग हर एक क्वेश्चन चैप्टर वाइज मैं आपके लिए लेकर के आने वाली हूँ। तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। इसी तरीके से आने वाले कई दिनों में आप लोगों को सारी वीडियोस मिल जाएंगी जो आपको आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं। तो यहाँ पर समझते हैं फ्लावर स्ट्रक्चर में आपको प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट सब कुछ पढ़ना है, किस तरीके से मेल और फीमेल गैमेटोफाइट डेवलप होता है, आपको ये चीज़ें पढ़नी है। पॉलिनेशन, कितने टाइप्स के पॉलिनेशन होते हैं, एग्जाम्पल के साथ आपको उसको पढ़ना है, क्या क्या एजेंसीज इन्वॉल्व होती हैं, अडेप्टेशन किस तरीके से होता है, ओके, आउट ब्रीडिंग डिवाइसेस किस तरीके से आप, आ, ब्रीडिंग करा सकते हो, किन किन डिवाइसेस के थ्रू करा सकते हो, यानी कि किन किन मेथड्स के थ्रू करा सकते हो, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं।
पॉलन पिस्टल इंटरेक्शन बहुत बड़ा तीन मार्क का क्वेश्चन बन सकता है पॉलन पिस्टल इंटरेक्शन से। डबल फर्टिलाइजेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि किस तरीके से डबल फर्टिलाइजेशन होता है, थ्री एन कंडीशन बनती है। ओके, ये चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एंजियोस्पर्म में किस तरीके से हो रहा है double fertilization, main important characteristic है ये। उसके बाद अब प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट्स तो हमने कर लिए, पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स पर आ जाते हैं, जिसमें आपका एंडोस्पर्म कैसे डेवलप करता है, एम्ब्रियो कैसे डेवलप करता है, ये सारी चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और यहाँ से आपके डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन भी बन जाते हैं। तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपको ये समझना कि किस टॉपिक को किस तरह से आपको पढ़ना है, वही चीज मैं आपको यहाँ पर समझा रही हूँ, ठीक है। तो कोई भी डाउट हो किसी भी टॉपिक में, किसी भी पर्टिकुलर चैप्टर में, तो प्लीज नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ जरूर लेना, ताकि आपका डाउट जो है वो क्लियर हो जाए। नेक्स्ट जो हमारा सेम चैप्टर के जो नेक्स्ट आगे के टॉपिक्स हैं, that is development of seed. देखो सीड डॉर्मेंसी हो गया, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं। सीड कोट क्या होता है, सीड की डेवलपमेंट कैसे होती है, और फॉर्मेशन ऑफ फ्रूट, फ्रूट कैसे बनता है, इनके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन आते हैं। उसके बाद तीन बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये सारी चीजें, एपोमिक्सिस, पार्थिनोकार्पी एंड पॉलीएम्ब्रियोनी, तीनों की डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको इसकी डेफिनेशन नहीं पता है तो प्लीज इनको याद कर लेना, आपको examination में देखने को जरूर मिलने वाले हैं इन तीनों के ऊपर क्वेश्चंस। ओके, उसके बाद significance of seed dispersal and fruit formation, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि सीड कैसे कैसे डिस्पर्स हो सकते हैं, पॉलिनेट कैसे कैसे हो सकते हैं और फ्रूट कैसे बन सकता है, सेम यही वाला फॉर्मेट, ठीक है। आगे नेक्स्ट चैप्टर पे आ जाते हैं, दैट इज ह्यूमन रिप्रोडक्शन। बड़े क्वेश्चंस बनते हैं इस चैप्टर से। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है डायग्राम्स आपके, जैसे कि फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन बनाने को दे दिया जाता है या फिर आपको स्पर्म का डायग्राम बनाने को दे दिया जाता है। तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ो। उसके बाद टेस्टिस और ओवरी की एनाटॉमी को अच्छे से याद कर लेना कि सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स कहाँ होते हैं, ठीक है, स्पर्मियोजेनेसिस कहाँ पर होती है, ये सारी चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और ओवरी के अंदर भाई देखो फेलोपियन ट्यूब ये सब कहाँ होते हैं, एग कहाँ पर प्रेजेंट होता है, और फेलोपियन ट्यूब का जो स्ट्रक्चर है उसमें इस्थमस कहाँ होता है, जंक्शन कहाँ होता है, ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट हैं। गैमेटोजेनेसिस के अंदर यानी कि गैमीट्स के बनने के प्रोसेस के अंदर भाई स्पर्म कैसे बनते हैं, वो हो गया स्पर्माटोजेनेसिस, और आपके एग्स कैसे बनते हैं, ऊजेनेसिस, तो ये गैमेटोजेनेसिस में इंपॉर्टेंट है। उसके बाद menstruation cycle most important topic है, इसमें आपको कुछ नहीं छोड़ना है और इसका ग्राफ जरूर याद कर लेना है, क्योंकि अगर ये लॉन्ग क्वेश्चन में आपसे पूछ लिया गया तो आपको ग्राफ जरूर बनाना है, तभी आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे, अदरवाइज पूरे मार्क्स नहीं मिलेंगे। उसके बाद प्रेगनेंसी के अंदर क्या-क्या ट्राइमेस्टर्स होते हैं, फर्स्ट थ्री मंथ्स में क्या बनता है, उसके बाद कौन से मंथ में क्या डेवलपमेंट होती है बेबी के अंदर, फीटस के अंदर, वो चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यानी कि सारे के सारे ट्राइमेस्टर्स आपको अच्छे से पढ़ने हैं, डिटेल में पढ़ लेना इन चीज़ों को। पार्चुरेशन में भाई अब जो प्रेगनेंसी है वो कंप्लीट हो चुकी है तो पार्चुरेशन होगा, यानी कि फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्स क्या होता है, ये टू द पॉइंट क्वेश्चन है। इन सभी के नोट्स मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी, do not worry, PDF format में आपको नोट्स मिल जाएंगे। लेकिन पहले मैं आप लोगों के लिए ये वीडियो इसलिए बना रही हूँ क्योंकि मैं समझाना चाहती हूँ कि आखिरकार किस चैप्टर में कौन से टॉपिक में आपको क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना है। ओके, एचसीजी का इंडिकेशन, भाई प्रेगनेंसी एक, एक वुमेन प्रेग्नेंट है या नहीं है, ये आपको ह्यूमन जो ये आपका गोनाडोट्रोफिन आपका हार्मोन है इससे पता चलता है, ठीक है। उसके बाद एमटीपी आप कब करा सकते हो, ये चीजें इंपॉर्टेंट है। लैक्टेशन में कोलेस्ट्रॉम का बनना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस चीज को मत भूलना। उसके बाद हम आ जाते हैं, एक सेकेंड, अब हम आ जाते हैं रिप्रोडक्टिव हेल्थ नेक्स्ट चैप्टर। यहाँ से वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिलेगा। वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन आपको इसी चैप्टर से देखने को मिल सकता है, या फिर आपका जो ऑर्गेनिज्म एंड एनवायरनमेंट वाला चैप्टर है वहां से आपको देखने को मिल सकता है। ओके, तो रिप्रोडक्टिव जो हेल्थ है, चाइल्ड हेल्थ है, शुरुआत में आपको ये बताना है, आपको ये बताना है कि आखिरकार in particular reproductive health, child health care की क्या जरूरत होती है, क्या रोल होता है। Prevention of sexually transmitted diseases, sexually transmitted disease को आप कैसे प्रिवेंट कर सकते हो, क्या क्या सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज होती हैं उनके बारे में पता करना है। बर्थ कंट्रोल, सहेली वगैरह और ये जो निरोध वगैरह ये सब यूज होते हैं जो गवर्नमेंट की तरफ से, ये चीज़ों के एग्जाम्पल्स नाम याद रखना, क्या ज़रूरत है इनकी और किन किन मेथड से हम कर सकते हैं। एमनियोसेंटेसिस का मिसयूज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ को बड़े अच्छे से याद रखना कि भाई मिसयूज कैसे कर लिया जाता है इसको, उसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। एमनियोसेंटेसिस वही मतलब सेक्स डिटर्मिनेशन। उसके बाद contraception, medical termination of pregnancy, वही एमटीपी के बारे में बात की जा रही है। इनफर्टिलिटी किस किस में होती है, किस वजह से हो सकती है, और उस इनफर्टिलिटी को ओवरकम करने के लिए रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजीज का यूज करना, यानी कि test tube baby, IVF, ZIFT, GIFT और आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। नेक्स्ट है प्रिंसिपल्स, यानी कि जेनेटिक्स एंड एवोल्यूशन वाली यूनिट, जिसमें एवोल्यूशन चैप्टर पूरी तरह से रिमूव हो चुका है। हम आ जाएंगे हमारे फर्स्ट चैप्टर पे जो कि है जेनेटिक्स का principles of inheritance and variation. इसमें आपको मेंडल के बारे में तो कुछ नहीं छोड़ना है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट उसके जो सेवन ट्रेट्स लिए थे उनके बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। उसका जो आपकी बुक में एक चार्ट बना हुआ है उसको आपको याद रखना है। उसके बाद इसमें लॉ होते हैं, उन लॉज को बहुत अच्छे से कर लेना, यही है बस मेंडल में और कुछ नहीं है। उसके बाद अब मेंडल के बाद भाई काफी सारी चीजें देखेंगे, जैसे कि incomplete dominance, codominance, multiple allele, ठीक है, ब्लड ग्रुप कैसे इनहेरिट होते हैं, कैसे डिसाइड होता है इस बंदे का ब्लड ग्रुप जो है वो ए ब्लड ग्रुप होगा, इसका ए बी ब्लड ग्रुप होगा, इसका बी ब्लड ग्रुप होगा, इनका ओ नेगेटिव, इनका ओ पॉजिटिव, किस तरीके से ये चीजें डिसाइड होती हैं, इसका इनहेरिटेंस आपको पढ़ना है। एक आपको टेबल बना हुआ होगा आपकी एनसीईआरटी में, उसको आपको याद कर लेना है, वही इंपॉर्टेंट है यहाँ पर ब्लड ग्रुप में, और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आपको टेबल समझ में आ जाएगा तो आप उसको थियोरेटिकल में भी लिख पाओगे। Okay, pleiotropy is very much important. और आपको पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस के बारे में आपको एक आइडिया होना चाहिए। This is very much important कि भाई आखिरकार पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस होता क्या है। उसके बाद क्रोमोसोम थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस किस तरीके से, देखो माइटोसिस मियोसिस वाली चीजें हैं, किस तरीके से क्रोमोसोम जो है आगे ट्रांसफर हो रहा है from generation to generation gene के थ्रू। क्रोमोसोम और जीन क्या होता है, डेफिनेशन इनकी, लिंकेज और क्रॉसिंग ओवर जो है इनके बारे में आपको डिफरेंस के तौर पर जरूर पढ़ लेना है। डेफिनेशन तो पढ़ोगे पढ़ोगे, लेकिन ज्यादा इंपॉर्टेंट है डिफरेंस की भाई लिंकेज और क्रॉसिंग ओवर एक दूसरे से डिफरेंट क्यों है। और उसके बाद सेक्स डिटर्मिनेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि भाई ह्यूमंस में कैसे सेक्स डिटर्मिनेशन होता है, एक्स सेक्स होगा तो वुमेन है, एक्स वाई होगा तो मेल है, ठीक है। उसके बाद बर्ड्स में कैसे होता है, हनी बी में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हनी बी जो है उसके अंदर आपको पार्थिनोजेनेसिस देखने को मिलता है, तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर। अगले पॉइंट पर आ जाते हैं सेम चैप्टर के, that is Mendel में ही आपको देखने को मिलेगा कि मेंडल के जो डिसऑर्डर्स हैं ह्यूमंस में वो थैलेसीमिया हो गया, सेक्स लिंक्ड इनहेरिटेंस क्या क्या हो सकती है, हेमोफीलिया हो सकती है, कलर ब्लाइंडनेस हो सकती है, ये सारी डिजीज हैं बच्चों। इन डिजीज के बारे में आपको पढ़ना है और यही वो डिजीज हैं जो आपसे पूछ ली जाएंगी। हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए एक एग्जाम्पल बताओ सेक्स लिंक्ड डिसऑर्डर का, इनहेरिटेंस का, तो आप बता दोगे कलर ब्लाइंडनेस। आपसे पूछा जाएगा मेंडेलियन डिसऑर्डर में से एक किसी का नाम बता दो, आप थैलेसीमिया बोल दोगे, ठीक है। और क्रोमोसोमल डिसऑर्डर जो होते हैं ना ह्यूमन में, जैसे कि Down syndrome, Klinefelter syndrome, Turner syndrome, ये चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको जरूर याद रखना। ओके, एक सेकेंड, ओके तो चलो आ जाते हैं, sorry for the disturbance. Okay, तो ये चीज यहाँ पर कवर हो चुकी है। अब हम आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे, that is molecular basis of inheritance. ये चैप्टर सबसे इजी चैप्टर है। जैसे कि आपको जेनेटिक्स में इजी चैप्टर देखने को मिला, वही जेनेटिक्स में सेकंड चैप्टर बहुत इजी है। That is सबसे पहली चीज भाई जो मिशेल्सन स्टेल के, ठीक है, और आपके जो बैक्टीरिया के थ्रू आपको जो पता लगाया गया था कि भाई डीएनए ही जेनेटिक मटेरियल है, उसके सारे एक्सपेरिमेंट पढ़ लेने हैं। कोई एक एक्सपेरिमेंट आपको जरूर देखने को मिलेगा, ये मेरी गारंटी है। ओके, उसके बाद डीएनए और आरएनए के स्ट्रक्चर में डिफरेंस क्या होता है, ये चीज याद रख लीजिएगा। डीएनए रेप्लिकेशन क्या होता है, जब वो अपनी कॉपीज बनाता है, डीएनए की पैकेजिंग, ठीक है, डीएनए की पैकेजिंग कैसे होती है, हिस्टोन प्रोटीन्स वगैरह, न्यूक्लियोसोम वगैरह आ जाएगा यहाँ पर। सेंट्रल डोगमा यानी कि क्या होता है, ट्रांसक्रिप्शन इन्वॉल्व होगा, डीएनए से आरएनए बनना, आरएनए से फिर प्रोटीन बनता है ट्रांसलेशन के थ्रू, और ये जिन कोड्स को रीड करता है दैट इज जेनेटिक कोड। उसके बाद जीन कैसे अपने आप को एक्सप्रेस करता है, कैसे रेगुलेट करता है, उसके रिस्पेक्टिव में आपको लैक ऑपेरॉन पढ़ना है। Human genome project to the point question आते हैं, ठीक है, आ भी सकते हैं नहीं भी आ सकते, लेकिन अगर आएंगे तो टू द पॉइंट आएंगे, ज्यादा डिटेल में मत पढ़ना, रटने वाली चीज है ये। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग हो सकता है दो मार्क वाले क्वेश्चन में आ जाए, ज्यादा ज्यादा, इससे ज्यादा नहीं पूछा जाएगा इसको। Human health and disease chapter पे आते हैं तो पैथोजन, क्या क्या पैथोजन इन्वॉल्व होते हैं जो कि कॉज करेंगे ह्यूमन डिजीज को और उनको कंट्रोल कैसे कर सकते हैं हम, ठीक है। उसके बाद इम्यूनोलॉजी पर आते हैं कि भाई कैसे कैसे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, कैसे कैसे हम क्या क्या चीज़ों को इनटेक कर सकते हैं, जैसे कि वैक्सीन हो गई जो कि आप अभी सभी ले रहे होगे आई होप। कोविड एक वायरस है जो कि एक पैथोजन हो गया, इसके अगेंस्ट आप क्या ले रहे हो, वैक्सीन ले रहे हो, तो that is a immunology function, okay. Cancer के अगेंस्ट वैक्सीन नहीं है कैंसर के अगेंस्ट, बट आप कुछ ना कुछ दवाइयां लेते हो to repress its effect, right. H I V AIDS, इन सब के बारे में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जानना। एडोलसेंस के अंदर क्या क्या चीज़ें आ जाएंगी, क्या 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 इंपॉर्टेंट चीज़ें आ जाएंगी वो आपको पढ़नी है। ड्रग एंड अल्कोहल अब्यूज, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये एक आ, क्या कह सकते हो आप, सोसाइटी का एक इशू है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें उसके अंदर आ जाएंगी। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, आगे हमारे पास है next microbes in human welfare में ही आपका मतलब यानी कि आपकी ये जो यूनिट है उसके अंदर हमारा नेक्स्ट चैप्टर है माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर, जिसमें आपको ये देखना है कि माइक्रोब्स जो हैं वो किचन में यानी कि हाउस होल्ड फूड प्रोसेसिंग में, सीवेज ट्रीटमेंट में और इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में किस तरह से इन्वॉल्व होते हैं। आई मेरी बात समझ में? ठीक है। उसके बाद माइक्रोब्स कैसे एनर्जी को जनरेट करते हैं, याद है आपको, आप किस तरीके से फर्मेंटेशन कराते हो, किस तरीके से आप batch fermentation, fed batch fermentation, वो सब इसमें आ जाएगा। बायो कंट्रोल एजेंट्स कैसे यूज करते हो, बायो फर्टिलाइजर के रूप में कैसे माइक्रोब्स को यूज करते हो, ठीक है। एंटीबायोटिक्स में कैसे आप यूज करोगे कि भाई कैसे आप प्रोड्यूस कर रहे हो, एंटीबायोटिक्स में कैसे आप प्रोड्यूस कर रहे हो और कैसे उनको यूज कर रहे हो, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बायोरिएक्टर्स आपकी हो गई, ये सब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो बायोटेक्नोलॉजी में ही आएंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारी यूनिट है बायोटेक्नोलॉजी, जिसके अंदर पहला चैप्टर है प्रिंसिपल्स वाला कि भाई क्या क्या तरीके से हम किन किन प्रोसेस के थ्रू बायोटेक्नोलॉजी को इंट्रोड्यूस करा सकते हैं। तो इसमें पूरा चैप्टर ही यहाँ पर बेस्ड है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी में। इसमें भाई क्या क्या टूल यूज होते हैं वो आपको पढ़ने हैं, बायोरिएक्टर्स जो यूज होते हैं आपको वो पढ़ने हैं, और सिंपल है आपको सिर्फ यहाँ पर जेनेटिक इंजीनियरिंग में कैसे हम एक फॉरेन डीएनए को हमारे डिजायर्ड जीन के साथ अटैच करवाते हैं प्लाज्मिड के साथ, फिर वो एक ट्रांसजेनिक बना देते हैं उसको हम, इस तरीके से आपको इसका मॉडिफिकेशन डेवलपमेंट पढ़ना होगा, ठीक है। तो पूरा चैप्टर, इतना बड़ा चैप्टर आपको लगता होगा कोई बड़ा चैप्टर नहीं है, पूरा चैप्टर बेस्ड है एक टेक्नोलॉजी के ऊपर जो कि है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, ओके।
नेक्स्ट हमारा यहाँ पर है बायोटेक्नोलॉजी की एप्लीकेशन वाला chapter, biotechnology and its application. तो इसमें आ जाएगा application of biotechnology in health and agriculture. ठीक है, हेल्थ और एग्रीकल्चर में देखो, एग्रीकल्चर में किस तरीके से यूज होती है बायोटेक्नोलॉजी। हम प्लांट्स को एक प्लांट की दूसरे प्लांट से ट्रांसजेनिक प्लांट्स बना लेते हैं। ह्यूमंस में कैसे यूज होगी हेल्थ के अंदर, यानी कि आ, हम हमारे डिजायर्ड जीन के साथ हमारा फॉरेन जीन जो है वो इंट्रोड्यूस करा देते हैं। ये सारी चीज़ों के अंदर हमें रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का यूज़ करना होगा। उसके बाद जीन थेरेपी की डेफिनेशन और वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन बन सकता है जीन थेरेपी पे एडीए डेफिशिएंसी, जो कि एक चार साल की बच्ची के अंदर किया गया था, जिसके अंदर एडीए डेफिशिएंसी को खत्म किया गया था। ठीक है, उसमें जीन का, जीन की थेरेपी यानी कि जीन की ट्रीटमेंट की गई थी, जिसकी वजह से उसकी बॉडी में एडीए बनना शुरू हो गया था, अदरवाइज उसकी बॉडी में एडीए की डेफिशिएंसी थी। Stem cell technology, human insulin and vaccine production, कैसे ह्यूमन इंसुलिन सबसे पहला था बायोटेक्नोलॉजी से बनाया गया हार्मोन, उसके बाद वैक्सीन कैसे बनती है, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स यानी कि बीटी क्रॉप्स के अंदर, ट्रांसजेनिक एनिमल्स, बायोपायरेसी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि भाई कैसे, देखिए हमारा बासमती वाला जो केस हुआ था वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पेटेंट हम कैसे ले सकते हैं इसके बारे में एक डेफिनेशन पढ़ लेना, ज़्यादा मत पढ़ना। उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट सेकंड लास्ट चैप्टर पे, क्योंकि देखो आपको पता है इकोसिस्टम और एनवायरमेंटल इश्यूज वाला चैप्टर आपका नहीं आ रहा है और आपका first chapter reproduction and organism भी रिमूव हो चुका है। तो अब हम आ जाते हैं ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन चैप्टर पे। ऑर्गेनिज्म एंड एनवायरनमेंट के बारे में, जैसे कि बायोम क्या है, बायोस्फीयर क्या है, इन सब के बारे में आपको डेफिनेशन पढ़नी है। ऑर्गेनिज्म क्या होता है, एनवायरनमेंट क्या होता है, हैबिटेट क्या होती है, किस तरीके से क्या नीश कहलाती है, इन सब की छोटी छोटी डेफिनेशन याद कर लेना। पॉपुलेशन एंड इकोलॉजिकल अडेप्टेशन अलग अलग ऑर्गेनिज्म में किस तरीके से होगी, इंटरेक्शन किसी भी एक ऑर्गेनिज्म का दूसरे ऑर्गेनिज्म के साथ, अगर वो फायदा दे रहा है तो म्यूचुअलिज्म, दोनों के बीच में अगर डिफरेंस है तो कंपटीशन, यानी कि कौन बेटर है कौन ज्यादा रहेगा। उसके अलावा प्रिडेशन, पैरासिटिज्म, ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट हैं, तो ये इंटरेक्शन जरूर याद रखना। आपको एक टेबल बना हुआ मिला होगा आपकी एनसीईआरटी में, उसको याद रख लोगे, सारी चीजें याद हो जाएंगी। पॉपुलेशन एट्रीब्यूट्स में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो आपका जे शेप्ड कर्व है, एस शेप्ड कर्व है, ये ग्रोथ कर्व बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ग्रोथ रेट क्या होती है, D N by D T वाला जो आपका, ये सारी चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद लास्ट हम आ जाते हैं बायोडाइवर्सिटी एंड कंजर्वेशन पे। बायोडाइवर्सिटी के अंदर आ जाएंगे हम, क्या क्या पैटर्न होता है, क्या कंसेप्ट होता है बायोडाइवर्सिटी का, कैसे हम बचा सकते हैं हमारी आसपास की बायोडाइवर्सिटी को। बायो मतलब लिविंग सारी चीजें, डाइवर्सिटी मतलब अलग अलग फॉर्म्स में, यानी कि अलग अलग डाइवर्सिटी में आपको ये देखने को मिल रही है। उसके बाद बायोडाइवर्सिटी की कंजर्वेशन हम कैसे बचा सकते हैं, उसको दो तरीके से बचा सकते हैं, इन सीटू या एक्स सीटू, इनके बारे में आपको पढ़ना है। हॉटस्पॉट के जो एग्जाम्पल्स हैं उनके बारे में, जैसे कि इंडिया में जो तीन हॉटस्पॉट है उनके बारे में आपको याद रखना है। रेड डेटा बुक यानी कि जो स्पीशीज खत्म होने वाली हैं, इंडेंजर्ड हैं, उनके बारे में रेड डेटा बुक में जो इंफॉर्मेशन है वो कलेक्ट करके रखी जाती है। तो क्या सिग्निफिकेंस होता है ये मैंने आपको अभी बता दिया है, इसको आपको याद रखना है। इंडेंजर्ड ऑर्गेनिज्म कौन से हैं, बायोस्फीयर रिजर्व्स क्या होते हैं, नेशनल पार्क के बारे में एग्जाम्पल, सेंचुरीज और रामसर साइट्स। ये सारी चीजें हो गई आपके important topics के बारे में। अभी भी आपके लिए माइंड में कोई भी डाउट हो किसी भी टॉपिक के ऊपर तो आप पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में। ये सिर्फ एक ओवरव्यू था कि आपको, क्योंकि कई बच्चे ऐसे होते हैं उन्हें नहीं पता होता उनको कितना पढ़ना है कितना नहीं पढ़ना है एक चैप्टर के अंदर, तो ये एक ओवरव्यू के जरिए मैंने आप लोगों को बताया है कि आप कैसे यहाँ पर पढ़ सकते हो आ, हर एक चैप्टर को, हर एक टॉपिक को, और उसमें आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जिन्हें आपको मिस नहीं करना है। ओके, तो इन्हीं के सेम इन्हीं सभी टॉपिक्स के आपको नोट्स में प्रोवाइड करूंगी, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। उसी के साथ साथ क्वेश्चंस भी प्रोवाइड करने वाली हूँ जो आपको आपके board exam में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। तो अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ जिसके अंदर मैं आपके लिए लेकर के आऊँगी most important topic, sorry most important questions plus आपके notes. Okay, so with that said, thank you so much, have a good day, bye bye. मिलते हैं ऐसी ही किसी नई वीडियो के साथ।